इस वीडियो में दी हुए जानकारी इंटरेनेट से ली गई है. हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले. अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उप्योग करते हैं और आपको कोई side effect होता है तो उसमें हमारी कोई जम्मेदारी नहीं होगी यह hormone insulin के लिए शरीर की प्रतिक्रिया में भी सुधार करता है जो हमारे शरीर में रक्त शरकरा यानि की शरकरा के स्तर को विनियमित करने के लिए जिम्मेदार है इंसुलिन आपके रक्ट शर्करा के स्तर को कम करने में मदद करता है और भोजन करने के बाद उन्हें बढ़ने से रोकता है जब तक यह निर्धारत किया गया है तब तक आपको इसे लेते रहना चाहिए रक्त शरकरा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है यदि आप स्तर को नियंतरित कर सकते हैं तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे कि किड्नी की क्षती, आखों की क्षती, तंत्र का समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं उचित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी इस दवा को अपने चिकितसक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचले या तोड़े नहीं Zoril A.P.E.T.E.R. को भोजन के साथ लेना बहतर होता है Zoril A.P.E.T.E.R. 3 एंटिडाबिटिक दवाओं का मिश्रण है Glymipiride, Metformin और Pyoglita Zone जब एकल या दोहरी चिकितसा प्रभावी नहीं होती है तो वे रक्ट शरकरा के बहतर नियंतरन प्रदान करने के लिए विभिन तंतरों द्वारा काम करते है Glymipiride एक सलफिनीलूरिया है जो रक्ट शरकरा को कम करने के लिए अग्णियाशे द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ा कर काम करता है Metformin एक बिगवानाइड है यह लीवर में ग्लूकोज के उत्पादन को कम करता है आतों से ग्लूकोज के अवशोशन में देरी करता है और इंसुलिन के प्रती शरीर की समवेदनशीलता को बढ़ाता है प्यो ग्लिटाजोन एक थियाजोलिडाइन है जो इंसुलिन समवेदनशीलता को और बढ़ाता है विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करें अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन आन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें धन्यवाद